2022 का आज सबसे ठंडा दिन कहा जा सकता है, क्योंकि माउंट आबू में कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। चारों ओर बर्फ ही बर्फ नजर आ रही है, जहां पश्चिमी विक्षोभ के चलते प्रदेश के तमाम इलाकों में मौसम का मिजाज बदला था तो आज भी प्रदेश के कई इलाकों में मावठ की बारिश होती हुई नजर आ रही है और बारिश के साथ साथ ओलावृष्टि भी हो रही है। वहीं पहाड़ी इलाकों में हो रही बर्फबारी का असर प्रदेश के कई इलाकों में भी देखने को मिल रहा है। उत्तर की तरफ से आ रही सर्द हवाओं की वजह से प्रदेश के कई इलाकों के तापमान में आज गिरावट नजर आ रही है। बात करें माउंट आबू की, माउंट आबू में भी आज न्यूनतम तापमान माइनस दो डिग्री है, जिसकी वजह से चारों तरफ ओस की बूंदें बर्फ में तब्दील होती हुई नजर आ रही हैं और कारों की छतों एवं मैदानी इलाकों में भी बर्फ की मोटी परत देखने को मिल रही है। कड़ाके की सर्दी के बीच भी पर्यटक इस सर्दी का आनंद लेते हुए नजर आ रही हैं और वहीं कड़ाके की सर्दी की वजह से सामान्य जनजीवन प्रभावित होता हुआ नजर आ रहा है। लोग सुबह के समय अलाव जलाकर सर्दी से बचने का जतन करते हुए देखे जा सकते हैं।
और कहाँ से आप लोग आए हैं?
हम लोग आए हैं बांसवाड़ा राजस्थान से और इतना शानदार मौसम है कि फुल पैसा वसूल लग रहा है ठंड के। मैं एक्चुअली हम लोग यहाँ से एक ऑफिशियल काम से आए थे, लेकिन ऐसा लग रहा है कि साथ साथ छुट्टियों का भी आनंद मिल रहा है।
सुबह का क्या नज़ारा नज़र आ
सुबह का नज़ारा था यहाँ पे सभी गाड़ियों के ऊपर जो जनरली ओस दिखती है, पानी की बूंदें, वो सब जम के बर्फ़ बन चुकी है और ऐसा दृश्य मैंने लाइफ में फ़र्स्ट टाइम देखा।
कैसे एंजॉय कर रहे हैं आप इस सर्दी?
अ, मौसम बहुत ठंडा है। एक्चुअली ठंडा तो होता ही है यहाँ पे पर बर्फ़ पहली बार एक्सपीरियंस कर रहे हैं हम लोग तो हम लोग बहुत एंजॉय कर रहे हैं बर्फ़ का आनंद ले रहे हैं पूरा।
वो कैसे दिनचर्या कैसी है? ठंड से बचने के लिए क्या कर रहे हैं आप लोग?
अ, गरम कपड़े पहनते हैं और जितना हो सके उतना अ, हाँ ये गरम गरम चाय गरम पानी वो पीते रहते हैं और बस एंजॉय करते हैं यहाँ पे।
क्या मैसेज देना चाहेंगे ऐसे मौसम में माउंट आबू आना चाहिए?
हाँ इस मौसम में आना चाहिए और सर्दी का पूरा मज़ा लेना चाहिए। अभी तो ये है कि सोने पे सुहागा है तो बहुत ही आनंददायक है यहाँ पे वातावरण अभी तो आना चाहिए सबको सैलानियों को।